अच्छा अब ए, ए, नाम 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 क्या रखेंगे अपनी रंगों की दुकान का? कोलाज ऑफ कलर्स। अबे फिरंग कुछ ऐसा होना चाहिए जो फटाक से मुँह से निकले। थूक।
मित्रों, आपके Startup का जो नेम होता है वो आपके इमेज और कल्चर को दर्शाता है आपके business के अंदर। और आपने शार्क टैंक में ये वाला एपिसोड तो देखा ही होगा, इसलिए आज इस video में मैं 10 स्टेप बताऊंगा जिससे आप एक बढ़िया सा नाम सोच सकेंगे। और मैंने इस चैनल का नाम busy funda ही क्यों रखा वो भी इस video में पता चलेगा। एंड तक जरूर देखना इस video को। लेकिन अगर पहली बार इस चैनल पे आए हो तो यार सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन जरूर से दबा दो। Business, case study, marketing, startup, entrepreneurship से रिलेटेड बातें यहाँ पर आपको देखने को मिलती रहती हैं। खैर, हम बढ़ते हैं अपने पहले स्टेप की तरफ, जो कि है ब्रांड साइकोलॉजी को समझना। इसके ऊपर मैंने शॉर्ट्स भी बनाए हैं और बहुत सी वीडियोस भी बनाई हैं, लेकिन कभी नाम के ऊपर नहीं बनाई थी। तो आपको मैं बता दूं, Startup का जो नाम होता है वो आपके बारे में दर्शाता है। आप नहीं भी हो लेकिन लोग पहचान जाएंगे कि हाँ ये आप ही का Startup है। लोग क्या सोचेंगे जब वो पहली बार इस Startup का नाम सुनेंगे, वो मैटर कर जाता है साइकोलॉजी के अंदर। उनको वो पहली फीलिंग क्या मिल रही है उस नाम से जब आप देखते हैं या सुनते हैं उस कंपनी का नाम। वो बात का मैटर है कि वो कंपनी क्या काम करती है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि नाम से आप क्या समझ देते हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप अपने नाम का इस्तेमाल कंपनी के नेम के तौर पे करते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे एमबीए चाय वाला, जहाँ पर एमबीए का full form mister Praful Billore Ahmedabad है। तो आपको पता है कि अगर ये कल को कंपनी में नहीं भी होंगे फिर भी एमबीए नाम से आप समझ जाएंगे। और कभी ये मत सोचना कि मेरा नाम बहुत एजी है, रगेड है, अजीब सा है, अटपटा सा है, लोगों को आइडेंटिफाई करने में दिक्कत होगी। और पहले बता दूं, ये बहुत बड़ा मिथ है। ठीक है, तो हमें समझ में आ गया कि साइकोलॉजी के हिसाब से नाम सोचना है, दिमाग लगा के। लेकिन स्टेप टू क्या है? स्टेप टू है जो आपको नहीं करना है। जी हाँ, तीन चीजें हैं जो आपको अवॉइड करनी है इस चीज के अंदर। ऐसा नाम जो प्रोनाउंसिएशन में डिफिकल्ट हो, लोगों से ठीक से बोल भी ना पाते हो, याद रखना तो दूर की बात है। और एक और ट्रेंड बहुत मैं नोटिस करता हूँ कि कंपनीज जो है वो एक इंटेंशनल मिसस्पेल कर देती हैं अपनी कंपनी के नेम्स के अंदर। कभी-कभी तो ये चल जाता है, लेकिन कभी-कभी ये डिजास्टर बन जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे जीरो, अब कायदे के हिसाब से तो जी होना चाहिए, लेकिन एक्स लिखा गया है कंपनी की तरफ से। भले ये कंपनी को आज लोग जानते हो और इसके नाम से सर्च कर लेते हो, लेकिन जब शुरुआत हुई थी तो सर्च रिजल्ट्स में जब जीरो कोई टाइप करता था तो ये कंपनी सामने नहीं आती थी, और शायद आज भी ऐसा ही है। ट्राई करके देख लेना। अब दूसरी गलती आती है कि आप अगर यूनिक नेम नहीं सोच पाते तो आप डिस्क्रिप्टिव नेम सोच लेते हैं, जो कि और ज्यादा ब्लंडर हो जाता है और बोरिंग बना देता है। एग्जाम्पल के तौर पे certified office stationery item LLC, तो ये बड़ा ही डिस्क्रिप्टिव नेम है। यहाँ पर ऑडियंस को समझ में आ जाएगा ये कंपनी करती क्या है, लेकिन ये नेम यूनिक भी है क्योंकि इसका डोमेन कोई खरीदता नहीं होगा, लेकिन ये डिस्क्रिप्टिव है और ऐसे ही नाम ऑर्डिनरी बन जाते हैं और ऑडियंस को ऐसा लगता है कि वो आउटडेटेड है। इसलिए आपने नोटिस किया होगा जो कंपनीज होती हैं वो एज ए सब्सिडरी कंपनीज के तौर पे अपना प्रोडक्ट को लॉन्च करती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे पेटीएम, अब पेटीएम नाम है लेकिन पेटीएम किसके अंडर में आता है? 197 कम्युनिकेशंस लिमिटेड। अब जब आप ये नाम पहले सोचेंगे तो आप सोचेंगे कि ये कम्युनिकेशन का कोई प्लेटफॉर्म होगा या कॉल सेंटर का कोई चीज होगा, लेकिन पेटीएम नाम अपने Startup का रखने से इनको एक पहचान मिली। और तीसरी सबसे बड़ी गलती होती है लंबे नाम, जो यूआरएल में भी फिट ना हो पाए। और ट्विटर के जो हैंडल्स हैं वो पंद्रह कैरेक्टर ही एक्सेप्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप एब्रीविएशंस को ट्राई कर सकते हैं, आपके क्या एब्रीविएशंस बन सकते हैं उसके हिसाब से आप नाम चूज कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपने स्टेप थ्री की तरफ। आपका पर्पस क्या है? अगर आपने अपना पर्पस अभी तक डिसाइड नहीं किया startup का, तो थोड़े और मिनट लगाओ और सोचो क्या है आपकी कंपनी का गोल, क्या आप कंज्यूमर को देना चाहते हो। अब इसके एग्जाम्पल के तौर पे एक कस्टमर है, बी प्रॉब्लम है और सी सॉल्यूशन है। और इसके अंदर मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, हम ए ईमेल मार्केटर्स की मदद लेते हैं क्रिएट करने में न्यूज़ लेटर ईमेल्स को। तो यहाँ पर जो बी प्रॉब्लम हुई वो थी न्यूज़ लेटर ईमेल्स की, और सी जो सॉल्यूशन आया वो था फुल्ली रिस्पॉन्सिव और इजी ईमेल डिजाइन टूल हम उसे प्रोवाइड करते हैं ताकि वो एक अच्छे न्यूज़ लेटर बना सकें। अगर इसी सेक्टर के अंदर मैं कुछ फेमस कंपनीज का नाम बताऊं तो जैसे मेल चिम्प। अब यहाँ पर आपको नाम से पता लग रहा है कि मेलिंग का ये कुछ प्रोवाइड करते हैं, लेकिन चिम्प नाम क्यों पड़ा गया? चिम्प यहाँ पर बुलाया गया है बिजनेसेस को, कंपनीज को, इंडिविजुअल्स को जो मेल का इस्तेमाल करते हैं अपने डे टू डे रूटीन में, जिसे हम न्यूज़ लेटर भी कहते हैं। तो वहां से ये नाम आ जाता है। तो तीन बातें, कस्टमर, प्रॉब्लम और सोल्यूशन। अब बढ़ते हैं अपने स्टेप फोर की तरफ। आपके बायर का पर्सोना क्या है, मतलब उसका बैकग्राउंड क्या है, डेमोग्राफिक्स क्या है, हिस्ट्री क्या है, एज क्या है, रोल क्या है, कंपनी क्या है, इनकम क्या है, हॉबी, इंटरेस्ट, उनके short term goals, long term goals, उससे आपको एक आइडियल कस्टमर मिलेगा। और ये स्टेप तो business प्लान के अंदर भी होता है और नेम में भी ये काम आता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मेंस एक्सपी। अब यहाँ पर उन्होंने पहले ही क्लेरिफाई कर दिया कि मेंस के लिए होगा या कह सकते हैं जेन जी के लिए होगा। तो यहाँ पर hobby, interest, background, role, age देके इन्होंने ये नाम रखा और मार्केटिंग के पर्सपेक्टिव से भी ये बहुत अच्छा था। दूसरा, ये इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली भी है क्योंकि मेंस एक्सपी बहुत तेजी से आपके मुंह से निकल जाता है और नाम बोलते ही कुछ इंटरेस्टिंग सा आपके दिमाग में आता है। खैर बढ़ते हैं अपने स्टेप फाइव की तरफ जो कि है ब्रेनस्टॉर्मिंग कीवर्ड्स। आपको क्या करना है, कुछ कीवर्ड ढूंढने हैं और उनसे खेलना है वेरिएशंस के साथ। उन कीवर्ड्स को ट्रांसफॉर्म कीजिए, यूनिफाई कीजिए, दो कीवर्ड्स को एक बनाइए या तीन कीवर्ड्स को एक बनाइए। और सबसे बढ़िया एग्जाम्पल तो आपको एप्पल का ही मिल जाएगा। उन्होंने तो सिर्फ एप्पल के कीवर्ड पे ही पूरी कंपनी बना दी। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल लगता है मुझे फेसबुक। अब यहाँ पर दो कीवर्ड्स को एक बनाया गया है, यानी फेस और बुक को एक बनाया गया है। अब आपके लिए एक बढ़िया सा ट्रिविया ये है कि ट्विटर और यूट्यूब किन दो कीवर्ड्स को मिला के बनाया गया है, क्योंकि ये मिक्स एंड मैच कीवर्ड के examples हैं। स्टेप सिक्स आता है शॉर्टलिस्ट करना अपने नाम को। तो यहाँ पर आपको चार चीजें मेंशन करनी है अपने नाम के अंदर। क्या आपका नाम business से रिलेट करता है, जो भी आपका business है वो नाम कितना अच्छा लग सकता है या कितना अच्छा लग रहा है, क्या वो नाम अच्छा साउंड कर रहा है और लोग क्या सोचेंगे वो पहला नाम सुनते ही। लेकिन कुछ नाम जो होते हैं वो India में तो चल जाएंगे, आपकी अपनी कंट्री में तो चल जाते हैं, लेकिन बाहर कंट्रीज में ऑफेंसिव और प्रोहिबिटेड होते हैं। तो वो नाम आप चेक कर सकते हैं वर्ड सेफ्टी जैसे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, जो कि एक टूल है, वो आपको बता सकता है कि ये नाम सेफ है कि नहीं है। वैसे गोडैडी के ऊपर जब आप डोमेन भी सर्च करने जाते हैं तो आपको ये जरूर चेक करना चाहिए कि यार ये नाम यूनिक है कि नहीं है, क्या किसी ने इसका डोमेन ले रखा है, नहीं ले रखा तो आप बिल्कुल तैयार है इसमें आगे बढ़ने के लिए। अब आपने बहुत सारे कीवर्ड सोच लिए, अच्छा से नाम नाम जो लिस्ट थी वो बना ली। अब उन नाम को नेम जनरेटर्स में आप डाल सकते हैं और चेक कर सकते हैं और क्या नाम बन सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे name licks, name snack, brand bucket, ये कुछ ऐसे जनरेटर्स हैं जो आपको नाम जनरेट करके दे देंगे एआई एल्गोरिथम द्वारा। नेम लिक्स तो आपको शॉर्ट नेम्स प्रोवाइड करता है, एज अ जनरेट करके देता है आपके startup आइडिया के हिसाब से क्या नेम अच्छा रहेगा। और नेम स्नैक जो प्लेटफॉर्म है जो एमएल की मदद से आपके नाम की मेमोरेबल एस्पेक्ट्स क्या हो सकते हैं उस हिसाब से आपको नाम मिक्सअप करके देता है, तो आप ट्राई आउट कर सकते हैं। स्टेप एट की तरफ बढ़े तो लीगल वैलिडेशन आ जाता है सामने, क्योंकि बहुत से चांसेस रहते हैं कि आप अपने startup को एलएलसी या कॉर्पोरेशन के अंदर स्ट्रक्चर करवाएंगे, तो आपको देखना जरूर चाहिए कि आपका नाम सिमिलर तो नहीं है किसी और ब्रांड या कंपनी से। अगर आपको डर है कि आपका नाम किसी और इंडस्ट्री में भी यूज किया जा सकता है तो आप उसे ट्रेडमार्क करा सकते हैं और ये आप सर्च कर सकते हैं पेटेंट्स के अंदर कि कोई नाम ऐसा रजिस्टर्ड तो नहीं है। स्टेप नौ आता है कि अपनी फैमिली, ऑडियंस और फ्रेंड्स से पहले पूछना कि यार ये नाम अच्छा लग रहा है, और ये सबसे बढ़िया मेथड होता है रिसर्च करने का। वो आपको बता देंगे क्या नाम रखा है तूने यार, इसको ऐसा नहीं ऐसा बना दे। उनका नाम सुन लो, आप इम्प्लीमेंट करना है नहीं करना वो बात की बात है, लेकिन कभी कभी एक नाम स्ट्राइक कर जाता है वहां से भी। फिर क्या स्टेप टेन क्या है, परचेज करो डोमेन, रजिस्टर करो ट्रेडमार्क और चलो अपने रास्ते आगे बढ़ो। अब मैं बताता हूँ कि busy funda नाम क्यों रखा मैंने इस चैनल का। बहुत सर्च किया कि business के रिलेटेड क्या क्या नाम हो सकते हैं, तो यहाँ पर बिजी शब्द का जो मतलब है वो दर्शाता है कि जो एंटरप्रेन्योरशिप वेव आई है, जो स्टार्टअप्स की वेव आई है, उसकी वजह से जो इंडिविजुअल्स हैं, आप जैसे एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो काफी बिजी रहते हैं, या जो जॉब में रहते हैं वो भी बिजी रहते हैं। तो ये जो बिजी कीवर्ड था ना वो बहुत ज्यादा ट्रेंड में था और हर कोई यही इस्तेमाल करता है कि यार मैं अभी बहुत बिजी हूँ, मैं बाद में बात करता हूँ। यही सबसे ज्यादा मुझे सुनने को मिल रहा था जब मैंने ये नाम रखा था। कोई कहता है यार मैं इतना वेला बैठा रहता हूँ, मुझे बिजी होना है। तो ये बिजी जो कीवर्ड था ना ये बहुत ज्यादा बोला जाने वाला कीवर्ड था और रोजमर्रा के काम में भी आप इसको इस्तेमाल कर ही लेते हैं। तो पहला कीवर्ड तो ये मिल गया मुझे कि बिजी, यहाँ पर मैं business, जॉब्स, एंटरप्रेन्योरशिप, startup इन सबको इंक्लूड कर सकता हूँ क्योंकि वो सब बिजी रहते हैं। और फंडा से मेरा क्या मतलब था, आपने लोगों से सुना होगा कहते हुए कि चल मैं तेरे को एक फंडा बताता हूँ, इसका एक सिंपल सा फंडा है। और हमारी सोसाइटी में जनरली ये देखा जाता है कि फंडा का मतलब होता है कि आपके पास कोई आइडिया मिल गया या आपको कुछ ऐसी चीज मिल गई जिससे आपको एक अच्छी ट्रिक और टिप पता चली, यही मेरा ग्रोथ का फंडा है। तो वहां से मुझे ये कीवर्ड मिला और जब मैंने इसको सर्च किया पूरे इंटरनेट के ऊपर तो कोई भी किसी का भी पेज जो था वो इस नाम से रिलेटेड नहीं था, यानी कोई पेज ही नहीं बना था इस नाम के ऊपर। और मजे की बात तो यह है कि ये डोमेन भी किसी ने खरीदा नहीं था क्योंकि नाम बिल्कुल ही यूनिक था। और अच्छी रिसर्च के बाद यार ये नाम आया था और बहुत से लोग कह रहे थे इसको बदल देना चाहिए, ये नाम जो है चैनल के साथ मैच नहीं कर रहा। लेकिन हमें पता था कि किस साइकोलॉजी के साथ हम आगे जा रहे हैं और क्या ये हो सकता है, क्या ये कर सकता है। और मजे की बात पता है क्या है, इन दो कीवर्ड्स को मिलाने के बाद हमें वो कीवर्ड मिला जिसे हम कहते हैं बिजी रहने का फंडा, busy funda. लेकिन लेफ्ट वाली वीडियो में आप भी बिजी रह सकते हैं वो सात मिनट के लिए फंडेदार ideas देकर, और राइट वाली वीडियो में मैंने स्टेप बाय स्टेप समझाया कि आप कैसे business को बढ़ा सकते हैं और बना सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।